अलर्ट कर दिया गया है खूफिय अजिंस्ट्यू के तरफ से धमकी बरी चुठी मिली है जैश्य मुहम्मद की तरफ से जिसमें रिपोर्ट को निशाना बनाने की बात भी सामने आई इसको लेकर अब जुराज के रिपोर्ट से उनको और राज्यों को भी अलर्ट पे जारी क कर दिया गया है एक पत्रो और गांधी नगर कानपूर में भी कानपूर हवाई अज्टा है वहां पर फिल्हाल एरट मोड पर शासन के लोग अगली खबर आपको बना दे बुलंड शेयर से जहां पुलिसर बदमाशों में मुटभेड हुई है चौबिस घंटे में दूसरी मुटभेड ये हुई है बुलंड शेयर से बड़ी खबर जहां पुलुसर बदमाशों के बीच मुटभेड हुई का जारा कि चौबिस घंटे में दूसरी मुटभेड है पुलिस घंटे में गायल भी है बदमाश फरमान उसके पैर में गोली भी लगी है वहां चेकिंग के दौरानी मुटबेड हुई और वर्दात को अंजाम देने जा रहे थे लेकिन फिलाल पुलिस ने धर्दबोचा है मुटबेड में बदमाज फर्मान वो घाल भी बताया जा रहा है देकि मौके से गोली भी मिली है और बाइक भी पुलिस को मिली है एक तबंचा कार्टू भी बरामद हुआ है पुलिस को ये बाइक के साथ साथ और फिलाल जो बदमाज है फर्मान वो अभी होस्पिटल में भी है पैर में गोली लगी है और पुलिस के और बुलन शेयर से ख़बर आप तब इस वस्वसम पहुचा रहा है 24 घंटे में दूसरा मुठ भेड बताई गई हुई है बदमाज और पुलिस के बीच में जिसमें पुलिस ने बदमाज को पकड़ा है पैर में गोली लगी उसके एंकाउंटर के दूरान जो मुठ भेड हुई उसमें और उसके बाद इसको हॉस्पिटल में भर्दी किया गया लेकिन फिलाल पुलिस को तमंचा कार्टूस और एक बाइक भी बरामद हुई है मनुझ हमारे साथ जुड़ चुके इस खबर पर मनुझ देखे वहां चेकिंग के दुरान बताया जो है रहा है पुलिस और बदमाशों के बीच मुठ भेड हुई ये भी कहा गया किसी वारदात को अंजाम देने चाह रहे थे बदमाश पुलिस ने रोगने की कोजिश की लेकिन नहीं रोगने पर इसने पुलिस पर फाइरिंग कर दिया पुलिस ने भी फाइरिंग की तो इसके पैर में गोली लगी है पुलिस ने क्या कुछ अभी इस बदमाश से कबूल करवाया है कौन सी घटना को अंजाम देने के लिए बुलंशेर आया था पुलिस का कहना है कि अभी इलाज के बाद में बड़ी गहनता से पूछता चोगी उसके बाद में आगे की करण रवाई की जाएगी मनोज इस बदमाश के पास से क्या क्या पुलिस को बरामद हुआ है एक कंचा है खाली कार्टूस है और एक बाइक बरामद हुई है जो घटना में पकड़ी गई जी बिल्कुल देखिए पुलिस को काम्याबी मिली है 24 घंटे में दूसरा एंकाउंटर है बहुत बहुत शुक्री आपका इन तमाम जनकार्यों के लिए मनोज पुलिस ने तलास जारी कर दिये बदमाशों की नगर कोदवाली के चकवन तोड की पूरी घटना बताई जारी है जहां पर देखिए प्रताफगर में रिक्षा चालग को निशाना बनाया गया उसको लूट करने की रादे से कुछ बदमाशों ने उस पर हमला किया गला भी काटा उसका घाल वस्था में उसे फिलाल बनवारी प्रागराज रेफर कर दिया गया है और बदमाशों का आतंग देखिए किस तरह से बढ़ता हुआ लेकिन पुलिस भी लगाता अपना शिकन जाकत्वी पुलिस के अभी तलाज जारी है जिन्हों ने इस घटना को अंजान दिया है उसको लूट कर दिया गया गया अगली खबर ग्रेट अनौडा से जहां पर हॉस्टल चात्रों ने जम कर हंगामा किया है घटना नौडा से बड़ी खबरमाब तक कोचार इस वक्त जहां चात्रों ने रोड जाम करके यह हंगामा किया है हॉस्टल की छात्र रोड पर उतरे रोड को जाम किया बिजली बिल बढ़ाने से नराज है सभी छात्र और कोचालिया इस्टेंजा हॉस्टल का पूरा मामला बताय जा रहा है जहां पर छात्रों का गुसा और रोड पर उतर गए सभी छात्रों रोड पर जाम लगा दिया कहा जा रहा है कि जो बिजली का बिल है वो जादा लिया जा रहा है छात्रों ने रोड जाम की बिजली का बिल बढ़ाने से नराज हुए थे सभी चात्रों और फिर रोड पर धरने पर बैट गए पोचालिया अस्टेंजा होस्टल का यह पूरा मामला है ग्रेटर नड़ा की बड़ी खबर इस वकत आप तक पोचाल रहे हैं चात्रों ने अपना गुसा जाहिर किया है चात्रों ने रोड जाम करके हंगामा भी किया बिज्ली बढ़ाने से नराज थे सभी चात्रों और रोड पर अपनी बात सामने रखते हो भी नजर आए गुसा होस्टल पुशासन की इस करतूत पर उनका जाहिर हुआ है जिसमें उन्होंने बिज्ली का जो बिल है वो बढ़ा पर गैंगरेप भी घटना को अंजान दिया गया तमंची के बल पर गैंगरेप और राम्पू की घटना है जिसको वीडियो भी सोच्छल मेडिया पर खासा वारल हो रहा है इस वक्त उसके साथ उसके गाउं की ही एक लड़के ने तो था उस लड़के के एक दोस्ती खेतों में दुराचार किया उसे धमकाया और उसका वीडियो से जगाई वीडियो उन्होंने जब वाइरल कर दिया गाउं के कुछ लोगों से पर जनों को पता चला तब उन्होंने अपनी मेटी से पूछ ताच की और उसके बाद कोच्वाली आया उनों हमारे साथ रामपूर के स्पी अजय पाज शर्मा वो भी जूड़ चुके इस खबर पर सर आपका बहुत बहुत स्वागत भारा समचार में पहले तो लेकिन देखिए एक ज्यूवती के साथ गैंगरेपी घणा अजय पाल जी जो युवती है जिसके साथ हाथसा हुआ उसने कुछ बयान दिया अभी तक? बयान भी लिया गया है जैसे मैंने बताया कि कलगासरी में गंद्ध आई है तर फेयर दर्ज की गई चिकित से खक रिक्शन कुराया गया है उसके बाद आगे की कारवाहि की गया है वो जानती थी वह नंकी पहचानके लोग थे उनको पहचानती है और जिन्य नहों बताए ह इस वारूपी को आपने इस वक्त गिरफतार किया है उसने क्या कुछ का उसके क्या बैयान अभी तक दर्ज हुए हैं क्या अभी डिटेल में पूश्टाश की जा रही है अभी बैयान अंकित किया रही है बहुत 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 शुक्री आजे पाल जिन तमाम जानकारियों के लिए आपका मुजफण अगर से अगली कवर जहां पर आपको बता दे कि भाग्यू का विशाल धरना प्रदर्शन हो रहा है गन्ना भवन के सामने होगा धरना प्रदर्शन और इस वक्त की बड़ी ख़वर आपतक हम पहुचा रहे हैँ जब मुझफर नगर से भाक्यों का विशाल धर्ना प्रदर्शन चुरूँ हो चुका है हजारों कि शान फिलाल धर्ने के लिए लखनों भी पहुच चुके हैं तो गन्ना भुक्तान और बिजली के दामों को लेकर ये धर्ना प्रदर्शन किया जा रहा है गन्ना भवन के साब में धर्ना प्रदर्शन लखनी और ये संध्या में किसांद जिन्दा होट जिन्दा होट जिन्दा होट तो दुखे किस तरह जो किसान उनका घुसा हो रहा है इस उनके आंदोलन से और भाक्यों का विशाल धर्ना प्रदर्शन है थारों किसान फिलाल लखनों पहुच चुके हैं जो बिजली के दा में उनको लेकर उनके अंदर घुसा है उसको लेकर उनका धर्ना प्रदर्शन है गना भुतान को लेकर इक किसान खासा नाराज है उसको लेकर भी उनका धर्ना प्रदर्शन हो रहा है मुदफ़न एकर से खबर बता रहें जहांपर कई किसान इस वक्त लखनों के लिए रवाना हो चुक हैं भाक्यों का ये विशार धन्ना प्रदर्शन हो रहा है तो देखें भी हमने आपको बुलंच ये की खबर दिखाई थी जहां पुलिस बदमाशों के बीच मुढ़ेड हुए है का जा रहा है 24 गंटे में ये दूसरी मुढ़ेड है पुलिस बदमाशों के बीच की इसके साथ बदमाश फर्माद है उसको पुलिस ने फिलाल अपने कब्जे में लिया है उसकी पैर में गोली लगी है वाहन चेकिंग के दुरान ये मुढ़ेड हुई थी का जाता है कि बहुत बस स्वागत आपका भारस समाचार में पहले तो जी सर देखिए पुलिस बदमाशों के बीच में मुटभेड हुई आपको ए काम्याबी जरूर मिली है लेकिन काजर एक बड़ी घटना उक अंजान देने की फ्राक में था है बदमाश क्या जान का रही है जो हापु जनपद का रहने वाला है इसके बिरुदेख दर्जन से अधित चोड़ी और लूट के गंभीर मामले दर्ज है और बड़ी बादरत के इरादे से हमारे छेत्र में शक्री था और एक हमसूचना थी इंटेलिजन्स उसी के आधार पर इसको आध जब तलास ने रोकने का प्र इसका दूसरा साथी मोगे से भागने में सफ़र रहा है जिसके बारे में हमें जानकारी साथ हो गई है जल्दी उसको गिरफ्तार कर लेंगे तो कब तक गिरफ्तारी हो सकती हो दूसरे आरोपी की बदमाश की बहुत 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 शुक्तिया संदोश कुमार सिंग जी आपका नहम जानकारी हम तक पहुचाने के लिए न्योडा स्टेडियम के गेट नमबर 4 से सैकडों महिलाएं पुर्शों और बच्चों ने हातों में कैंडल लेकर इमाम हुसैन के याद में जलूस निकाला इमाम हुसैन को याद किया गया न्योडा से तस्विरे हम आप तक पहुचारे जहां पर दे की स्टेडियम में कैंडल मार्श निकाला गया है तो लगनों से अगली खबर जहां रेजिडेंसी में गार्डों की गुंड़ाई देखने को मिली इसी के साथ आपको बता दे कि जो अवैद वसूली है उसी के चक्तर में युवक युवति को जम कर पीटा चार दिन पहले पिटाई का वीटो भी वारल हुआ ता है याँ पर इ पैसे वसूलते हैं लोगों से सुवधाय उपलब्द भी नहीं कराते सहीते पैसे नहीं देने वाले प्रेमी जोडों के साथ ये मारपीट भी अक्सर करते हैं पर देखें ये तस्वीर भी थी जो वीडो बारल हुआ है को प्रेमी जोड़े की उसके बाद से कारवाई की मां सची सहेली महिलाव के लिए सबसे भरोसे मंद आश्यदी एवं टॉनिक किसान भाईयो प्रदेश सरकार ने किसानों की आये दो गुनी करने उन्हें विचौलियों से बचाने और उनके उत्पाद का समुचित मुल्य दिलाने के लिए प्रदेश के किसानों से धान खरीद का निर्ने लिया है पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 1 अक्टूबर 2019 से 31 जनवरी 2020 के मद्ध और पूर्वी उत्तर प्रदेश में 1 नवंबर 2019 से 29 फरवरी 2020 तक सामाने धान 1815 रुपए प्रतिकुंतल और ग्रेड ए धान के लिए 1835 रुपए प्रतिकुंतल का समर्थन मूल्य सुनिश्चित किय गया है सभी किसान अपने धान की विक्री के लिए नजदीक के जन सुविधा केंद्र या साइबर कैफे पर जाकर खादे विभाग के पोर्टल fcs.up.gov.in पर ऑनलाइन पंजी करण करा सकते हैं क्रे केंद्र पर उतराई, छनाई और सफाई के लिए 20 रुपए प्रतिकुंतल अतरिक्त भी दिया जाएगा धान के मूल्य का भवतान 72 घंटे में किसान के खाते में पहुँच जाएगा इस वर्ष बटाईदार वा कॉंट्रेक्ट फार्मर से भी खरीद की जाएगी जिसके लिए उन्हें भी पंजी करण कराना अनिवारे है किसान भाई पंजी करण के समय खातवानी में अंकित नाम से आवेदन करें तथा पंजीयन प्रपत्र में राष्ट्रेक्रित या शेडूल्ड बैंक के खाते का विवरण अंकित करा है किसान धान की खरीदारी के संबंध में किसी भी जानकारी वा शिकायक के लिए खात्य विभात के टोल फ्री नमबर 1800-1800-1500 पर कॉल कर सकते हैं या अपने जिले के जिला खाते विपढ़न अधिकारी से संपर कर सकते हैं